हेलो स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 12.1 क्वेश्चन नंबर 2। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। The triangular side walls of a flyover have been used for advertisement. एक फ्लाई ओवर है जिसकी जो वॉल्स हैं वो ट्रायंगुलर शेप पे हैं और इन इसके ऊपर एक एड लगाया जाता है। क्या लगाया जाता है? एड। तो एड स्वाभाविक बात है कि इसके एरिया में लगाया जाएगा। तो हमको बोला है जो उसकी साइड एक 122 मीटर है, एक हमारी 120 मीटर है और एक 22 मीटर है। अगर एक कंपनी एक मीटर के 5000 रुपीज लेती है पर ईयर, तो बताइए अगर एक कंपनी 3 मंथ्स के लिए हायर करे इस वॉल को तो कितने रुपए उसको देने होंगे। तो चलिए सोल्व करते हैं। पढ़ने में थोड़ा आपको टिपिकल लगा होगा पर इसका सॉल्यूशन देखना मजा आएगा। आपको मालूम है हमको इसको क्या निकालना है, एरिया। हमको किस चीज का यूज करना होगा, हीरोन्स फॉर्मूले का। तो अपना हीरोन्स फॉर्मूले पे आ जाओ। हीरोन्स फॉर्मूले के लिए सबसे जरूरी हमको चाहिए था सेमी पेरीमीटर, बोले तो एस की वैल्यू, जिसको मैंने बोला था पेरीमीटर का हाफ। इसमें हमको ए की वैल्यू गिवन है 122 metre, this is the sides of triangle. B की वैल्यू है 120 मीटर और सी की वैल्यू है हमारी 22 metre. These are the value of sides of triangle. चलिए एस की वैल्यू निकालते हैं। एस की वैल्यू थी sum of all side of triangle divide by 2। तो इनको प्लस कीजिए और 2 से डिवाइड कीजिए। इन सबको प्लस करेंगे आप तो 264 डिवाइड बाय 2 और 264 को अगर आप 2 से डिवाइड करेंगे तो 132 हमारा आंसर आ गया। ये हमारे सेमी पेरीमीटर बोले तो एस की वैल्यू आ चुकी है। अब हम किसका इस्तेमाल करेंगे अपना एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने के लिए, Heron's formula. By using Heron's formula. चलिए यूज कीजिए। क्या था, area of triangle is equal to S into S minus A, S minus B, S minus C. और एस की वैल्यू क्या है आपके 132, 132 माइनस ए मतलब 122, 132 माइनस 120, 132 माइनस 22। नेक्स्ट स्टेप, इनको फर्दर सोल्व करना, 132 मल्टीप्लाई बाय 40, नहीं 132 से 120 10, सॉरी 10 मल्टीप्लाई बाय 132 से हमको क्या माइनस करना है 120, तो 12 मल्टीप्लाई बाय 132 से 22 आप करोगे 110। फर्दर सोल्व करते हैं, 132 को अगर हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे वन 1320 और 12 को अगर आप 110 से मल्टीप्लाई करोगे तो 1320। और यहां पर इन दोनों का आपस में पेयर बन गया, पेयर बन गया तो ये रूट से बाहर आ जाएंगे, तो हमारा आंसर आ गया 1320 मीटर स्क्वायर हमारा एरिया ऑफ ट्राइंगल। पर हमको क्वेश्चन में एरिया ऑफ ट्राइंगल नहीं निकालना था, हमको निकालना था क्या, रेंट। तो रेंट के लिए हमको देखिए अब एक चीज गिवन है, हमको गिवन है rent 5000 per metre per year, per metre square है, सॉरी पर मीटर स्क्वायर पर ईयर। हमको रेंट निकालना है, जो ये एरिया आया है इसका रेंट, और हमारा एरिया कितना आया है 1320। तो हम लिख लेते हैं अपना area of triangular wall, triangular wall is equal to 1320 metre square. हमने सबसे पहले इसका एरिया लिख लिया। सेकंड चीज हमको गिवन है, देखिए कितना रेंट गिवन है, 5000 पर मीटर स्क्वायर। तो हम यही चीज लिख लेते हैं, rent of 1 metre square per year is equal to rupees 5000। अब एक बात ध्यान से सुनो, हमको रेंट निकालना है 3 मंथ्स का और हमको गिवन है ईयर का। तो हम सबको मालूम है 1 ईयर में कितने मंथ्स होते हैं, 12। तो अगर हम 1 ईयर के रेंट को 12 से डिवाइड कर दे तो 1 मंथ का रेंट आ जाएगा। तो हम वही निकालेंगे, rent for rent of 1 metre square for 3 month, 3 months का निकालेंगे तो कि 5000 डिवाइड बाय 12। 1 मंथ के लिए क्या करेंगे, 12 से डिवाइड। मैंने अभी बोला था अगर आपको 1 मंथ का निकालना है तो 12 से डिवाइड, पर हमें क्वेश्चन में निकालना कितना है, 3 मंथ का। तो 5000 को अगर आप 12 से डिवाइड करोगे तो 1 मंथ और 3 मंथ्स के लिए 3 से मल्टीप्लाई, और 3 से हमारा 12 कट जाएगा 4 टाइम्स, और 4 से हमारा 5000 कट जाएगा। 4 वन जा 4, 4 टू जा 8, 4 फाइव जा 20 और 0, 1250 रेंट आ चुका है हमारा 3 मंथ्स के लिए। अब हम अपने क्वेश्चन पे वापस आ जाते हैं। क्वेश्चन पे रेंट हमको निकालना है, देखिए साइड में लिख देता हूं थोड़ा, rent of 1320 metre square for 3 months. 3 months का रेंट हमको निकालना है इतने एरिया का। 1 मीटर का कितना था, 5000, 1 मीटर का 5000, वो भी एक ईयर के लिए, और 3 मंथ्स के लिए कितना है, 1250। तो सिंपली हम क्या करेंगे, अपने 1320 को 1 मीटर के एरिया से 3 महीने के लिए मल्टीप्लाई कर देंगे 1250 से, और हमारा फाइनली जो आंसर आएगा 1650000। बोले तो हमारा 16,50,000 रेंट आ गया। करने का ये बहुत सी-, सिंपल था क्वेश्चन। क्या हमने एरिया निकाला, हमको क्वेश्चन में गिवन था क्या, रेंट एक साल का हमने एक महीने के लिए 12 से डिवाइड किया और 3 मंथ्स का निकालने के लिए 3 से मल्टीप्लाई किया। फाइनली आंसर 1250 आ गया। और हमको कितने का एरिया निकालना था, 1320 को, जीरो का, और कितने रुपीस थे 1250, हमने मल्टीप्लाई किया और हमारा रेंट आ गया। और यहां पर हमारा क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। Thank you very much.